असलाम वालेकुम, मार दियर स्टूरेंट्स, आज मैं आपको दियर स्टूरेंट्स के बारे में हम आज बढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे, जो क्लास थर्ड में है और सब्जेक्ट इविएस, साइंस में है अब हम देखेंगे, डोमेस्टिक अनिमल्स, डोमेस्टिक अनिमल्स में कौन-कौन से जानवर आते हैं, अपने घर में देखा ही होगा, गाई होती है, बकरी होती है, गोड़ा होता है, बैंस होती है, यह सब डोमेस्टिक में आते हैं, डोमेस्टिक में जैसे हमारी काव है, ग गोट दोत और यह सब डॉमस्टिक में इनकोस सब अपने घरूं में पालते हैं किस चीज के लिए पालते हैं उन उनम्होंग में टेंदे च्षाद हैं यह में बोदेटे हैं और माझें मिलक्क प्रोड़क्ट्टस जिससे हम पनीर वगेरा बनाते हैं दही बनाते हैं काव, गोटर, बफैलो को हम मतलब dairy products के लिए पालते हैं गर में और जो बाकी animals होते हैं जैसे के horse होता है, ox होता है, उनको हम अपने farm में यूज करते हैं, जमीन जोतने के लिए या हमारा load carry करते हैं, तो इस तरीके से यह हमारी मदद करते हैं, जो second one है, wild animals है, wild animals में सबसे पहले हम देखेंगे, tiger है, loin है, snake है, या elephant है, यह wild में होता है, इनको हम अपने गारों में नहीं पालते हैं, इनको हम किसलिए यूज करते हैं, यह wild animals है, इनके हम कुछ products यूज करते हैं, जैसे कि snake है, snake की skin हम यूज करते हैं, उससे belt वगेरा बनते हैं, पर्स बनते हैं, बाकी चीज़े बनती है, बाकी जो इनकी skin जो है tiger वगेरा की, इससे हम jackets वगेरा बनाते हैं, या इनकी class हमें इस्तमाल हम करते हैं, elephant है, elephant के जो ivory है, वो हम use करते हैं, इन चीज़ों में हमें ये काम आते हैं, domestic animals, हमारे मतलब गरों में पपलने वाले जानवर, हमारे मतलब किस-किस काम आते हैं, जैसे हम इन से milk और milk प्रोड़क्ट्स हासल करते हैं, और हमारे फारम में इस्तमाल होते हैं, और बाकी wild animals जो हैं, इनके हम कुछ प्रोड़क्ट्स यूज़ करते हैं, जैसे skin वगएरा, class होते हैं, ivory, ये सब चीज़े हम इनकी यूज़ करते हैं, कुछ प्रोड़क्ट्स बनाने में, जैकेट्स बनते हैं, कोट्स, बैल्ट वगएरा पर सेज़े हम इनकी skin से बनाते हैं, इन तरीके से हम, इस तरीके से हम, इनसे फायदा उठाते हैं,